है गाइज लास्ट वीडियो में आपने देखा था कि मैं अथा को लकॉंडा फोर्ड पे अभी मैं आ चुका हूँ चार मिनार पे जो की हैतराबाद की सान है और आपको लकॉंडा फोर्ड से यहां के लिए टारेक्ट फॉस बिल जाएगी तो आइए इसको स्पोड करते हैं कर दोस्तों चार मिनार का नहीं करवाया था जो की जिसने अपनी रधानी कोलकॉंडा से हैदराबाद सिट्के उस टाइम पे इस मार्क का नहीं करवाया और चार मिनार के पिसल करव तो चार द्वार है और उपर में चौर मिनार है और ऐसा माना जाता है मक्मिने íciosot लगल के श्रफॉब नशीर माता भार्पा लट्ष्वी का मंदीर को नहींत दिखाता हूँ आपको यह देखिए सामने माता का मंदीर है और इसके लिए काफी लंगी नहीं लगती है तो खुबसूरत चार मियार घुमने के बाद एक और खुबसूरत जगह पे हूँ मैं जिसका ना में हुसें सागर लेक अभी तो फिलाल काफी धूप है यहां पर बट साम में यहां पर लाइटिंग होती है उस समय का अभी काफी ऑसम होता है और यह भी लोकेशन है तरावाद के लिए काफी इंपॉर्टेंट है यहां के लोग यहां पर आका इंज्वाइए करते हैं और यहां पर आपने मुभी में देखा हुगा यहां पर शूटिंग होती है बहुत सारे मूभी के इस लोकेशन का यह एक अर्टिफीसियल लेक है और इसके बीच में ठीक एक पार्क है एक आइलेंड की तरह जो कि वहां पर बुद्दा का स्टैच्यू है वहां से हम बोर्ड से जाते हैं इसका नाम हलूमनी पार्क और फिला नियारा का देखिये नाजरा कितना खुबसूरत है दोस्तों हुसेन सागार के थोड़ी इंदूरी पर है इविरला मंदीर अब है अचुका पूस्ती है ओर अंदर में फोण इलाव नहीं है इसलिए मैं अंदर कसम नहीं सुपकर सकता हूं इसलाल तो फ्रेंड्स मैं अभी लेज रहा हूं और इसलिए मैं फिर अब दर वीडियो में यह द्राबाद का लास्ट वीडियो है हुआ हुआ। झाल झाल